हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में चर्चा करेंगे Tata Motors and Tata power के शेयर के बारे में। आज दोनों स्टॉक कह सकते हैं कुछ खास परफॉर्म करते हुए नजर नहीं आए, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ निकल के आई है जो डेफिनेटली आप सबको पता होनी चाहिए। तो वही दोस्तों इस जो न्यूज़ है वो हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे एंड आगे का किस प्रकार से एक्शन रह सकता है वो भी हम समझेंगे। तो एक इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, तो पूरा आप जरूर देखिएगा। फ्रेंड्स, पहली बार अगर आपने चैनल को विजिट किया है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले बात TATA MOTORS पे करते हैं। TATA MOTORS अगर आज आप देखेंगे तो करीबन 438 पे बंद हुआ, एक रुपये चालीस पैसे गिरा, ऑलमोस्ट पॉइंट थ्री टू परसेंट की गिरावट देखने को मिली। आज शुरुआत में लग रहा था कि TATA MOTORS जो है वो स्टार परफॉर्मर रहेगा। अब ऐसा क्यों था? बिकॉज कल जो एडीआर था TATA MOTORS का, जो एडीआर मतलब जो न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज पर लिस्टेड है, वो ऑलमोस्ट थ्री परसेंट अप था। इसलिए आज आ, माना जा रहा था कि जो TATA MOTORS का शेयर है वो बढ़िया करेगा, बिकॉज कल एडीआर ने बहुत दमखम दिखाया, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हो पाया। और शेयर जो है वो डेफिनेटली आपको आज काफ़ी ज़्यादा ऑलमोस्ट एक स्ट्रेट फॉरवर्ड जो कह सकते हैं मूव आया, कोई खास नहीं आया स्टॉक में। एक मूव जो है वो डेफिनेटली कुछ दमखम वाला नहीं था। एक समय पे लग रहा था कि बढ़िया कर पाएगा, बट कुछ हुआ नहीं। 443 पे ओपन होता है, 443.60 का हाई, बट स्टॉक क्लोज देता है 438 पे और 436.85 का डे लो, जिसके आसपास ही स्टॉक की क्लोजिंग आई है। लास्ट पाँच दिनों के अंदर जो स्टॉक है वो ऑलमोस्ट दोस्तों थ्री परसेंट और एक महीने में ऑलमोस्ट यहाँ पे फोर परसेंट के आसपास के रिटर्न डिलीवर किए हैं। But Tata Motors one of the under performing auto stock रहा है, बिकॉज बाकी सारे जो स्टॉक्स थे ऑटो सेक्टर के उन्होंने काफ़ी बढ़िया किया। ऑलमोस्ट सब आपको बावन हफ्तों के हाइस पे भी ट्रेड करते हुए नजर आए थे, बट TATA MOTORS डेफिनेटली उससे काफ़ी पीछे था। अभी भी जो इसका बावन हफ्तों का ये पाँच सौ अट्ठाईस रुपये का, उसके नज़दीक शेयर नहीं पहुंच पाया। यहाँ पर काफ़ी गिरावट देखने को मिली, लेकिन अब यहाँ पर हुआ क्या आज बेसिकली समझते हैं, बिकॉज तेज़ी क्यों नहीं है उसके पीछे का भी एक कारण है। दोस्तों आज आने वाले थे ऑटो सेल्स, सबके ऑटो, ऑटो सेल्स के आंकड़े आने वाले थे और दोस्तों आज ऑटो सेल्स निकल के आ चुकी है TATA MOTORS के। अब क्या निकल के आया उसमें हम वो देखते हैं। सो फ्रेंड देखिए, Tata Motors record 21% Y O Y sales growth in November. तो दोस्तों कंपनी के जो आंकड़े हैं उसमें करीबन 21% की साल भर साल कंपनी ने ग्रोथ देखी है। ये साफ साफ नंबर्स निकल के आए। बट अगर नंबर्स को अगर हम डिटेल में समझेंगे तो ये एक बात इंपॉर्टेंट है कि जो कमर्शियल व्हीकल्स की सेल्स है वो 10% तक फॉल हो चुकी है, 29,053 यूनिट्स पे रहती हुई नजर आई है। जिसमें अगर हम बात करते हैं टोटल पैसेंजर व्हीकल जो ईवी भी है वो ज़रूर जंप किए 55% पे 46,425 यूनिट्स। अगर हम बात करें डोमेस्टिक और इंटरनेशनल मार्केट की तो जो डोमेस्टिक के आंकड़े आते हुए नजर आए वो 75,478 व्हीकल्स जो 21.36% अप है Compare to sixty two thousand one hundred ninety two unit sold जो नवंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन में हुई थी। तो इस प्रकार से टोटल आंकड़े हैं, मतलब टोटल आंकड़े अगर डोमेस्टिक और इंटरनेशनल को जोड़ दे तो कुल मिला के seventy five thousand four hundred seventy eight vehicles company ने इस जो पिछला महीना था उसमें बेची है, जो पिछले साल तक कितनी थी, पिछले साल दोस्तों थी sixty two thousand one hundred ninety two units. इसका मतलब ट्वेंटी वन परसेंट की कंपनी ने इस बार ग्रोथ दिखाई है। और अगर देखें तो डोमेस्टिक जो सेल्स है कंपनी की वो 27 परसेंट बढ़ चुकी है, 73,467 यूनिट्स पे आती हुई नजर आई है, जो पिछले साल तक 58,073 यूनिट्स ही थी। तो इस प्रकार के कुछ नंबर्स निकल के आए। अब नंबर्स डेफिनेटली दोस्तों ऑन द फर्स्ट साइड बढ़िया नज़र आते हैं, बट ये है कि जो नंबर्स ग्रोथ दिखानी चाहिए थी जो पैसेंजर व्हीकल्स के बाद यहाँ पर कमर्शियल व्हीकल्स है, वहाँ पर थोड़ी सी फेल जो फॉल आती हुई नजर आई वो डेफिनेटली डिसअपॉइंटिंग थी। बट ये एक अनुमान लगाया जा चुका था कि यहाँ पर गिरावट आ सकती है। बट अब आने वाले जो मंथ्स हैं उनका प्रोजेक्शंस बढ़िया भी कहा जा रहा है, बिकॉज अब दिसंबर का मंथ चालू हो चुका है, तो एक फेस्टिव सीजन आप सबको पता ही है कि आता हुआ नज़र आता है। तो इस महीने में गाड़ियाँ अच्छी बिकनी चाहिए, ये अनुमान लगाया जा रहा है। पता नहीं कि ऐसा होता है या नहीं होता है, वो तो हमको दिसंबर के आंकड़े जब आएंगे फर्स्ट जनवरी को तभी पता चलेगा। बट ठीक है, जो भी देखें यहाँ पर चीज़ है। बाकी दोस्तों जो एक और अपडेट निकल गया है TATA MOTORS पे, इस पे शेर खान की लेटेस्ट पिक है, जो लार्ज कैप मल्टीबैगर, उन्होंने टाटा स्टॉक यानी TATA MOTORS को ही पिक किया है फाइव हंड्रेड एंड सिक्सटीन रुपीज़ के टारगेट को लेकर। अब शेर खान ने दोस्तों जो अपनी रीसेंट रिपोर्ट निकल निकाली उनमें उन्होंने कहा कि TATA MOTORS के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए और टारगेट प्राइस पाँच सौ सोलह रुपये रखी गई है। और कह सकते हैं कि यहाँ पर स्टॉक के अंदर वो बाइंग क्यों दे रहे हैं, बिकॉज वो मानते हैं कि जो कंपनी है उन्होंने बढ़िया परफॉर्म किया है strongly in Q two F Y twenty twenty three, और जो रेवेन्यू और इबिटा है उसके अंदर भी सिग्निफिकेंट सिग्निफिकेंट इंप्रूवमेंट नज़र आ रहा है। तो इसके कारण जो डोमेस्टिक डिमांड है और जो रॉ मटेरियल के प्राइसेस कम हो रहे हैं, इससे पैसेंजर व्हीकल्स और टू व्हीलर व्हीकल्स के अंदर आपको एक की ग्रोथ देखने को मिलेगी। तो इसीलिए वो मान रहे हैं कि हाँ यहाँ पर ये बढ़िया कर सकता है। उन्होंने TATA MOTORS की परफॉर्मेंस पे यही कहा कि कंपनी जो है वो बढ़िया करती हुई नजर आएगी। बाकी भी काफ़ी सारे स्टॉक्स थे जिस जिनको पिक किया गया, बट यहाँ पर TATA MOTORS के बारे में काफ़ी कुछ कहा गया। बट यही इंपॉर्टेंट है कि देखिए स्टॉक किस प्रकार से कर पाता है, क्योंकि रोबस्ट परफॉर्मेंस तो कहा जा रहा है। उन्होंने कहा कि जो ऑटोमोबाइल कंपनीज है वो परफॉर्म बढ़िया कर रही है और रेवेन्यू और इबिटा भी बढ़िया कर रहा है, और इस बार डोमेस्टिक ग्रोथ जो है वो भी बढ़िया आ रही है, क्योंकि सॉफ्ट यहाँ पर क्या हो चुकी है रॉ मटेरियल्स। तो अपने आप में वो मान तो रहे हैं, बट ये है अगेन जैसे मैंने आपको कहा कि स्टॉक बढ़ जाए तब यहाँ पे माना जाता है। बट यही है कि आपको आपका व्यू क्या है, आप अगर स्टॉक के अंदर लॉन्ग टर्म के लिए तो लॉन्ग टर्म में मुझे अभी भी स्टोरी बड़ा दिखती है, एंड डेफिनेटली जो बात होती है ईवीज की, अगेन वो बढ़िया ही नज़र आती है।
अब बात करते हैं दोस्तों Tata POWER के ऊपर। तो Tata POWER ने एक नया इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन लगाया है गुवाहाटी के अंदर और ये अपडेट भी निकल के आई है कि Tata POWER के द्वारा जो है नया एक ईवी चार्जिंग स्टेशन जो लगा दिया गया है। और ये आप, आप बात ध्यान रखिएगा, ये फर्स्ट सच फैसिलिटी है at any Tata group hotel in the north east. और जो कंपनी है वो प्लान कर रही है कि और भी यहाँ पे ज़्यादा जो पॉइंट्स है वहाँ और ऐड कर दिए जाए। ये दोस्तों कहा जा रहा है, जो रिपोर्ट निकल के आए उसके अकॉर्डिंग कि जो इंडियन होटल्स कंपनी जो एसोसिएशन है विद Tata POWER, उन्होंने यहाँ पे एक नया इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन जो है वो लगा दिया है। ये यहाँ पे अपडेट निकल के आया Tata POWER को लेकर। अब Tata POWER पे अगर हम नज़र डालें तो स्टॉक अनडाउटेडली काफ़ी स्लो मूविंग बन चुका है, स्लो मूविंग काउंटर कह सकते हैं। लास्ट एक महीने में शेयर जो है वो दो परसेंट के आसपास गिरा है। इस लास्ट एक हफ्ते के अंदर भी अगर आप देखेंगे तो मात्र एक परसेंट का मूव आया है। छः महीने में भी काफ़ी ज़्यादा निराश किया है, मात्र चार परसेंट आपको नज़र आएगा गिरता हुआ, बट मूव नहीं आ रहा है। यही इंपॉर्टेंट बात है कि स्टॉक जो है वो काफ़ी अंडर परफॉर्म करता हुआ नज़र भी आया है। बाकी सारी पावर कंपनीज को अगर आप देख लेंगे तो आज बहुत शानदार कर रही है, but Tata power definitely disappointment हाथ लगाता है। फाइनेंशियल्स भी अगर आप कंपनी के नज़र डालेंगे तो ऐसे नहीं कि बुरे, अच्छे नज़र आपको आएंगे, नंबर्स काफ़ी बड़ा नज़र आएंगे, बट अगेन मार्केट में डेफिनेटली इसको लेकर इतना कुछ खास हम कह सकते हैं कि मूव तो आया नहीं और मार्केट में भी कुछ खास अभी यहाँ पर Tata POWER को लेकर न्यूज़ भी निकल के आती नहीं है, कोई टारगेट ज़्यादा निकल के आते नहीं है, बिकॉज स्टॉक जो है वो बिल्कुल यहाँ पर ऑफ रेडार हम कह सकते हैं हो गया। बट ये, ये बात ध्यान रखिएगा, जब भी कोई फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी जिसका लगातार अर्निंग पर शेयर बढ़ रहा है वो बढ़िया करेगी। अब ये ज़रूर है कि कितना टाइम लगता है, हमेशा आपको स्टोरी जो है वो समझनी पड़ेगी कि जो शेयर मार्केट है वो ऐसा नहीं कि हाथों हाथ रिटर्न दे देगा। बहुत बार अच्छे नंबर्स आने के बावजूद भी शेयर नीचे गिर जाता है और ख़राब नंबर्स आने के बावजूद भी बढ़िया बढ़ जाता है। तो ये हमेशा मार्केट को समझना, मार्केट के अंदर प्रिडिक्शन लगाना वो कोई सही होता नहीं है। बट ये है कि अगेन जो फंडामेंटल्स है वो हमेशा कंपनी के साथ उसके रहेंगे। अगर वो ग्रोथ दिखा रहे हैं तो कंपनी ग्रोथ दिखा रही है, स्टॉक भी एट द एंड बढ़ेगा ही बढ़ेगा। ज़रूर टाइम लग सकता है, बट वो ये कि आप में उस समय तक कितना पेशेंस है, आप कितना धैर्य दिखा, दिखा सकते हैं। तो अगर वो दिखा दिया आपने तो फिर बढ़िया है, अदरवाइज डेफिनेटली यहाँ पे मार्केट के अंदर पैसा वही कमा पाता है जो थोड़ा सा लंबी अवधि के बारे में सोचता है। इस साल अगर आप देखेंगे स्टॉक ने बहुत अंडर परफॉर्म किया है, पॉइंट फाइव सिक्स परसेंट की बढ़त को कोई बढ़त नहीं कहता है, बट ये है कि अगर आप over the past few years देखेंगे तो स्टॉक ने बढ़िया हमेशा किया है, two thousand one hundred two percent के रिटर्न कमा के दिए। बट हमेशा बहुत बार ऐसा ख़राब टाइम आया है और बहुत बार बहुत अच्छे टाइम भी आया है, तो वो बहुत अच्छे टाइम का हमको वेट करना है। थोड़ा सा एक कंसोलिडेशन पीरियड है जो मुझे लगता है कि आ, आज ना कल तो कभी ना कभी तो ओवर होगा ही होगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। आप भी आपके कमेंट्स मुझे बताइए कि आप क्या मानते हैं दोनों के टारगेट्स, TATA POWER के, TATA MOTORS के, कमेंट्स में ज़रूर लिखिएगा। Thank you friends watching this video.